Hello student, welcome back to Nissansh classes online tutorial. Hello student, this is Naveen Borodia, biology faculty of Nissansh classes Kota Rajasthan. Last lecture में हमने कुपोषण और इससे संबंधित रोगों का अध्ययन किया था, जिसमें प्रोटीन, वसा, मिनरल्स, आयोडीन, लोहा आदि की कमी से होने वाले रोगों का अध्ययन कर लिया था। आज हम विटामिन की न्यूनता या इसकी कमी से होने वाले रोगों का अध्ययन करेंगे। तो विटामिन जो है वो कार्बनिक यौगिक होते हैं और ये मेटाबॉलिज्म में यानी उपापचय में इनके कार्य और इनकी विलेयता के आधार पर दो भागों में बांटे जाते हैं। विटामिन जो है वो दो प्रकार के होते हैं, वाटर सोल्यूबल और फैट सोल्यूबल विटामिन्स। तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं फैट सोल्यूबल विटामिन्स, जिसमें से पहला विटामिन आता है सबसे पहले वो है विटामिन ए, जिसको अदर नेम रेटिनॉल कहा जाता है। यह एक हार्मोन की भांति ही कार्य करता है। ये जो है वो हमारे दृश्य जो वर्णक होते हैं आंख के अंदर, उन वर्णकों को बनाने में मुख्य भूमिका निभाते हैं, यानी कि उनके संश्लेषण में मुख्य भूमिका निभाता है। विटामिन ए का मुख्य स्रोत जो होते हैं वो हरी सब्जियां, गाजर, टमाटर, यकृत की कोशिकाएं, अंडे की पीतक जिसमें प्रोटीन होती है और दूध, ये सब इसके मुख्य स्रोत होते हैं। और इसका मुख्य कार्य होता है दृष्टि वर्णक का निर्माण करना, यानी रोडोप्सिन का निर्माण करना, जो कि हमारा दृष्टि वर्णक आंखों में पाया जाता है, उस रोडोप्सिन का यह निर्माण करता है। इसकी कमी से मुख्य रोग जो है वो है रतौंधी रोग और जीरोप्थेल्मिया। लास्ट लेक्चर में हमने जीरोप्थेल्मिया का अध्ययन कर लिया था। रतौंधी रोग आज हम लोग स्टडी करेंगे कि इसकी कमी से जो रतौंधी रोग होता है वो होता क्या है। रतौंधी रोग में क्या है कि हमारी जो वर्णक होता है उस वर्णक के मुख्य अवयव जो होते हैं वो कोण और रोड सेल, वो प्रकाश के प्रति क्या है अनुक्रिया दर्शाना बंद कर देती है। क्योंकि हमें पता है जो वर्णक है वो सूर्य के प्रकाश को ग्रहण करके कोण और रोड कोशिकाओं द्वारा रेटिना तक प्रकाश को पहुंचाता है और हम देखने में सक्षम हो पाते हैं। लेकिन अगर विटामिन ए की कमी हो जाती है तो दृष्टि वर्णक नहीं बनेगा और कोण और रोड सेल प्रकाश के प्रति संवेदनशील नहीं हो पाएंगे और हमें दिखाई देना बंद हो जाएगा। तो ये अचानक नहीं होता है, इसमें क्या है, कोण और रोड सेल धीरे धीरे प्रकाश के प्रति अभिक्रिया करना बंद कर देती है, जिसकी वजह से रतौंधी रोग होता है और हमें रात के समय या अंधेरे में दिखाई देना कम हो जाता है। इसे नाइट ब्लाइंडनेस भी कहते हैं। दूसरा फैट सोल्यूबल यानी वसा में विलय विटामिन आता है विटामिन डी, जिसे बोलते हैं अदर नेम कैल्सीफेरोल।
विटामिन डी का मुख्य स्रोत जो होते हैं वो मछलियों का यकृत होता है, इसके अलावा दूध और प्रकाश की उपस्थिति में यह हमारी त्वचा में बनता है। विटामिन डी जो है मुख्यतः दो रूपों में पाया जाता है, विटामिन डी टू जिसको अर्गो कैल्सीफेरोल कहते हैं और विटामिन डी थ्री जिसको कोले कैल्सीफेरोल कहते हैं। तो प्रकाश की उपस्थिति में, बिना एंजाइम की उपस्थिति में प्रकाश के द्वारा हमारी त्वचा में विटामिन डी थ्री का ही निर्माण किया जाता है। विटामिन डी का मुख्य कार्य होता है भोजन में उपस्थित जो कैल्शियम आयन है उनका अवशोषण बढ़ाना, और हमें पता है कि कैल्शियम आयन जो है वो अस्थि के निर्माण में सहायक होते हैं। तो विटामिन डी कैल्शियम आयन के अवशोषण करके अस्थि के निर्माण में सहायता करता है। अगर इसकी कमी हो जाए तो इसकी कमी से रिकेट्स रोग होता है जो कि बच्चों में बहुत अधिक पाया जाता है, जिसकी वजह से कैल्शियम आयन का अवशोषण रुक जाता है और अस्थि का निर्माण नहीं हो पाता है। तो उससे बच्चों में रिकेट्स रोग का मुख्य लक्षण क्या होता है कि जो अस्थियां या बोन होती है वो लचीली हो जाती है और उनके पैर हाथ पैर टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। तो रिकेट्स रोग को उपचार के लिए या विटामिन डी की कमी को पूर्ति करने के लिए हमें जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं यानी कि दूध, पनीर, दही, मक्खन, छाछ आदि का भरपूर सेवन करना चाहिए। तथा क्योंकि ये मछलियों के यकृत में बहुत अधिक पाया जाता है तो सोलमन और टूना फिश खाने से विटामिन की कमी दूर हो जाती है। उसके बाद नेक्स्ट फैट सोल्यूबल विटामिन आता है विटामिन ई, जिसको टोकोफेरोल कहा जाता है। इनका मुख्य स्रोत होता है हरी सब्जियां, गेहूं जो अंकुरित गेहूं होते हैं उनका तेल और दूध इनका मुख्य स्रोत होते हैं। इनका मुख्य कार्य होता है जो वसा होती है असंतृप्त वसा, उसके ऑक्सीकरण को रोकना, क्योंकि जो विटामिन ई होता है वो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। विटामिन ई एंटीऑक्सीडेंट होते हैं यानी कि यह हमारी शरीर की कोशिकाओं के अवयव को बिना कारण ऑक्सीकरण होने से रोकते हैं, इसलिए इन्हें एंटीऑक्सीडेंट कहा जाता है। तो यहाँ मेनली ये वसा का ऑक्सीकरण को रोक रहे हैं, तो इसीलिए इनको यहाँ पर एंटीऑक्सीडेंट कहा गया है। इनसे उत्पन्न, इनकी कमी से उत्पन्न होने वाला रोग है बांझपन यानी इनफर्टिलिटी और अंगघात यानी कि पैरालिसिस। तो यहाँ पर बांझपन के बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोग विटामिन ई की कमी की वजह से बांझपन हो रहा है तो इसका मुख्य कारण लेंगे। तो यहाँ पर बांझपन जो है वो स्पर्म यानी शुक्राणु को डीएनए के डैमेज हो जाने से उत्पन्न होता है। और विटामिन ई का क्या कार्य है कि जो स्पर्म या शुक्राणु का डीएनए इसके ऑक्सीकरण को रोकना, यानी कि विटामिन ई जो है वो स्पर्म की जो मेम्ब्रेन होती है यानी कि झिल्ली, उसके ऑक्सीकरण को रोकता है और स्पर्म के डीएनए को डैमेज होने से बचाता है, जिससे कि बांझपन रुक सके। अगर विटामिन ई की कमी हो जाएगी तो स्पर्म का डीएनए डैमेज हो जाएगा और बांझपन उत्पन्न हो जाएगा। तो यह है बांझपन का मुख्य कारण और इसको रोकने का उपाय। दूसरा है अंगघात, जो कि ये न्यूरो यानी तंत्रिका कोशिका होती हैं उनको भी ये डैमेज करता है। कुछ वहां पर फ्री रेडिकल्स होते हैं। फ्री रेडिकल्स जो हैं वो कोशिका समरूप कोशिका समूह होते हैं जो कि अन्य कोशिकाओं को ऑक्सीकरण के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये विटामिन ई जो है वो इन फ्री रेडिकल्स के द्वारा होने वाले ऑक्सीकरण को रोकता है और बांझपन और अंगघात होने से बचा लेता है। अंगघात में क्या है कि जो न्यूरो न्यूरॉन जो होते हैं उनकी कोशिकाओं को ऑक्सीकरण को यह रोक लेता है, क्योंकि यह एंटीऑक्सीडेंट होता है। इस प्रकार ये बांझपन और अंगघात होने से बचाता है। अगर ये नहीं होगा तो इसकी कमी से बांझपन और अंगघात हो जाता है। लास्ट, लास्ट जो फैट सोल्यूबल विटामिन आता है वह है विटामिन के, जिसको नेप्थोक्विनोन कहा जाता है। इसका मुख्य स्रोत होता है हरी सब्जियां और यह आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित किया जाता है। इसका मुख्य कार्य होता है जो हमारे रक्त में उपस्थित प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन है उसका निर्माण करना, और प्रोथ्रोम्बिन जो है वो रक्त में थक्का बनाने के लिए उत्तरदायी प्रोटीन होती है। तो विटामिन ई की सॉरी विटामिन के की कमी से यहाँ पर रुधिर का स्राव होने लगता है, यानी कि रुधिर का थक्का बनना बंद हो जाता है, जिससे कि रुधिर बहता जाता है। विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में तो मुख्य भूमिका निभाता ही है, इसके अलावा यह हड्डियों के बनने में भी सहायक होता है, क्योंकि रक्त में उपस्थित कैल्शियम आयनों को यह हड्डियों तक पहुंचाने का कार्य भी करता है। यानी कि विटामिन डी की कमी से रुधिर का स्राव होना तो है ही, इसके अलावा दूसरा रोग हड्डियों का कमजोर होना भी होता है, जो कि कैल्शियम आयन की कमी से हो जाएगा, क्योंकि कैल्शियम आयनों को विटामिन के के द्वारा ही हड्डियों तक पहुंचाया जाता है। तो आज के लेक्चर में हमने वसा में विलय विटामिनों का अध्ययन किया है, जो निम्नलिखित चार प्रकार की होती हैं: विटामिन ए, डी, ई और के, जिनके स्रोत, कार्य और इनसे होने वाले मुख्य रोगों का अध्ययन किया और उनकी रोकथाम के उपाय देखे।
विटामिन के बारे में एक चीज याद रखिएगा कि ये मानव के शरीर में इनका उत्पादन नहीं होता है, इनको हमें एज ए स्रोत के रूप में बाहर से ही लेना पड़ता है या खाना पड़ता है। विटामिन डी जो है वो प्रकाश की उपस्थिति में हमारे स्किन में ही बन जाता है, उसके अलावा कोई भी विटामिन जो है वो हमारे शरीर में उसका निर्माण नहीं होता है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जल में विलय प्रोटीनों का अध्ययन करेंगे। जब तक के लिए गुड बाय।